बिस्मिल्लार्मान रहीम, असलाम अलेकूम, वेल्कून के माई चैनल हमीज वर्ड, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी मज़दार सा ब्राउनी ट्राइफल, यह हम बनाएंगे होममेट ब्राउनी और विप्ट क्रीम के साथ, तो सबसे पहले हम ब्राउनी की प्रिपारिशन कर लेते हैं, तो ब्राउनी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए तीन अंडे, 100 ग्राम अमूल बटर, इसी के साथ हमें चाहिए एक कप केस्टर शुगर, हाफ कप मैंदा और वान फूर्ट कप दाफ कोको पाउडर, एक टी स्पून वानिला एसंस और एक टी स्पून बेक्टी पाउडर, सबसे पहले एक सूखा बाउल लेंगे हम, इसमें हम ये तीनो तीन अंडे डाल देंगे, अंडे जो हैं ये रूम टेम्परेचर पर लेने हैं, अंडे डाल कर हम इसे हैंड विस्कर से ही अच्छे से विस्क करेंगे, तक्रीबन एक या दो मिनित के लिए, इसके बाद हम इसमें कैसे शुगर डालेंगे, शुगर जो हैं ये मैं च्छान कर डाल रही हूं, तक्रीबन सारी पाउडर चीजें आपको च्छान कर डालनी हैं इसमें, और इसे अच्छे से विस्कर से ही विस्क कर लेना है, इसे हमें अच्छी तरह से विस्क करते रहना ह तब तक हम विस्ट करेंगे इसको जब तक कि दोनों चीज़ें आपस में एकदम मिलना जाए और अब हम इसमें एड़ करेंगे आमुल बटर ये बटर जो है ये रूम टेंपरिचर पर लेना है बटर डाल कर हमें इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है तब तक हम इसे विस्क करते रहेंगे जब तक कि ये सारी चीज़ें आपस में एकदम अच्छे तरह से मिलना जाए तो ये मिक्स हो चुका है और अब मैं इसमें एक कर रही हूँ मैंदा इसे भी हम चानद कर डालेंगे और मेंदा दाल कर भी हमें इसे अच्छे से निक्स कर लेना है, बहुत ही ही प्राउनी जो है, यह बहुत ही बहुत ही अच्छे तरह से द exh़ty सहई आपसे नहीं चिछ स्च ज़औ करने हैं, जब से अब धमें कुमने को मतना हैं, हमें दूम्त यह सी करने हुं dus अब हम थे लिह इसे भी हमें छान लेना है। और इसे डाल कर मिक्स कर लेना है। तो यह बहुत अच्छी तरह से देखे मिक्स हो चुका है और अब हम आखरी चीज़ें इसमें डालने वाले हैं तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक टी स्पून जतना बेकिन पाउडर और साथी साथ हम इसमें एड करेंगे एक टी स्पून जतना वैनिला एसेंस तो यह लास्ट टेज़ पर है तो तब तक हम आवन आउन कर देंगे प्री हीट करने रख देंगे आवन को तकरीबान 200 डिग्री पर 10 मिनिट के लिए प्री हीट करेंगे एक चुटकी नमक भी इसमें एड कर लेंगे हम और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैंने यहां पर बॉड़म रिमुविबल बरतन लिया है इसके उपर बटर विपर लगा दिया है और मैंने बटर से इसे ग्रीस कर लिया है और यह सारा मिक्स्टर हम इसके अंदर लादेंगे इसकी सर्थिस को हम बराबर कर लेंगे इस तरहा से और गिलिक से सेट हो चुका है और अब हम इसे बेग कर लेंगे हमें इसे बेग करना है 180 डिग्री पर नीचे की कोईल को आउन करते हुए तकरीबन 20-25 मिनिट के लिए तो यह देखें मज़दार सी केकी ब्राउनी हमारी बन कर ज़री है ठंडी हो चुकी है और अब हम इसे निकाल रहे हैं तो इस तरह से किसी भी प्लेट पर आप निकाल लें इसकी बॉटम को और बटर पिपर को आप निकाल लें आप चाहें तो ऐस इस तरह से इसके पिस्स करके इससे सर्फ कर सकते हैं यह देखें कितनी मज़दार सी बन गई है हमारी केंकी ब्राउनी और अब हम यह साई ब्राउनी को क्रम्बल करेंगे चुतरी हमें जरुरत है हम उतना इस्तेमाल करेंगे इस तरह से एक अंबल हो चुका है और इस तरह से ट्रांस्पेरंट ग्लासिस में इसे रख रही हूं आप चाहें तो बड़ा सा बाउल मिले सकते हैं ट्रांस्पेरंट और इस तरह से एक लिया लगाने के बाद चम्मत से इसे थोड़ा सा फ्लैट कर लेना है और अब हम इसे साइट पर कर लेंगे और यहाँ पर मैंने 500 ml जितना विप क्रीम गिया है इसके मैंने दो हिस्ते कर लिए है यह फ्रोजन है मैंने तकरीबद आदे गंदे पहले से इसे निकाल लिया था और अब हम इसे एक बिटर के जरीए हाई स्पीड पर बीट करेंगे बहुत से लोगों की कंप्लेइन होती है कि हम से विप क्रीम अच्छे से विप नहीं हो पाता तो इसमें कुछ टिप्स का आपको ध्यान रखना है सबसे पहले आपको विप क्रीम जब भी आप लाएं मार्केट से फ्रीजर में रख देना है जब भी आप इस्तमाल करने वाले हो आपको इसे आदे गंटे पहले से निकाल लेना है और फिर इसको बीट करना है और बहुत जड़ा बीट नहीं करना है देखे मैंने इस तरह से बीट कर लिया है यह देखे अच्छे से आदा बीट हो चुका है और दूसरा आदा जो है इसको भी हम बीट करेंगे और यह देखे जैसे वैनिला आइसक्रीम होती है बिल्कुल यह इसी फॉर्म में लग रहा है मैल्च करने के बाद इसे विप नहीं करना है यह देखे मैंने आधा बीट कर लिया है अब इन बिट्वीन हम डालेंगे मेरे पास पचास ग्राम जितना बाक चॉकलिट था और दो टिबल स्पून दूद लेकर मैंने दोनों चीजों को हलकी आज पर गरम कर लिया था उसके बाद थंडा कर लिया है और इसे मैंने अब विप क्रीम में डाल दिया है ताकि इसमें चॉकलिट का अच्छा फ्लेवर आ जाए तो हम दो फ्लेवर के विप क्रीम की लेयर लगाएंगे एक सिम्पल वाला और एक चॉकलिट वाला आपके पस डाप चॉकलिट ना हो तो आप सिम्पल सी मिल्क चॉकलिट भी यूज़ कर सकते हैं और इसे हम दुबारा से हाइस्ट पीच आने तक विप करते रहेंगे इसको विप करने में 3-4 मिनित लगेंगे आपको इसे बहुत जादा विप नहीं कहना है आपको लगेगा कि अब ये परफेक्ट हो चुका है काफी स्टिफ हो चुका है तब आपको स्टॉप कर देना है और कई बार ऐसा होता है कि हम विप प्रीम विप कर लेते हैं और काफी सारी बच चाती है तो दुबारा से आप इसे फ्रिजर में ही रग दे और जब भी आपको यूज़ करना हो बस 20-25 मिनित पहले आप निकाल ले दुबारा से बीच करें और उसको यूज़ करें तो अब ये देखिए चॉक्रेट वाली भी हमारी रेडी है अब हम इसे पार्पिंग बैग में डालने वाले हैं तो मैंने इस तरह की प्लास्टिक की पार्पिंग बैग ली है और इसे ग्लास में रखेंगे इस तरह से करते हुए हम सारी विप क्रीम अंदर डालते जाएंगे इसको बीच बीच में रिफील करना पड़ेगा आप चाहें तो चम्मस्र भी कर सकते हैं या तो फिर आप जिप लॉक बैग हो उसके जरी भी आप ये बना सकते हैं और इसके किनारों को हम कट करेंगे और इसी तरह से हम दूसरी भी फिवी कर लेंगे और एक बाद इसमें नोट करने की ये भी है कि ये विप क्रीम जो विप हो चुका है अब ये मैल्ट नहीं होने वाला है और आप इसे तक्रीबान एक कंडे तक बाहर भी रख सकते हैं और इसे बनाने के बाद फ्रीज़र में भी रखने की ज़रूरत नहीं है आप फ्रीज़र रख सकते हैं इसे ब्राउनी की लेयर हम लगा चुके हैं तो अब हम इसके उपर चॉकलेट वाले विप क्रीम की लेयर लगाएंगे उसको चम्मत से बराबर कर लेंगे और अब हम दुबारा से इसके उपर ब्राउनी की लेयर लगा देंगे अगर आपको विप क्रीम ज़्यादा पसंद है तो आप विप क्रीम की लियर ज़्यादा रखे अगर आपको ब्राउनी ज़्यादा पसंद है तो आप उसकी लियर ज़्यादा रखे तो दोनों पर दुबारा से हम ये स्प्रेट कर देंगे और शरा समय New प्रैस कर लेंगे और इसके बाद लास्ट में हम जू साधा वाला वीप क्रीम है वाइत वाला ऊसकी लिए लगा देंगे और लास्ट में में छुटी की मदद से इसकी सैर्फिस को इस तरह से बराबर कर रही हूं इस तरह से करते जाना है जहां भी जगह आपको दिखे उसको विप क्रीम से फील करके दुबारा से इसको फ्लैट कर दें और लास्ट में जुकि यह वाइट कलर है तो मैंने इसके उपर थोरे से चॉकलिक चिप्स रख दिये हैं और मेरे पास स्टांदी के वर्ग गर में अव आन्सोर तामली नमबर इसके साथ शजात लाख है